Good morning students, आज हम हादिर हैं, lesson number 3, magic words के साथ ये मीठी और एक्ता की conversation चल रही है मीठी, welcome कबीर एक्ता, excuse me, is this your box मीठी? मुझे किरपे करके माफ कीजिए, क्या या आपका डिबबा है मीठी? मीठी, yes, it is mine मीठी का अंसर है, हाँ ये मेरा है एक्ता, would you please show me your storybook? क्या आप मुझे अपनी कहानी की किताब दिखाएंगी? मीठी, pardon, चमा कीजिए, मैं ऐसा नहीं कर सकती एक्ता, would you please show me your storybook? फिर से एक्ता, request करती है, क्या आप मुझे अपनी storybook दिखा सकती है? मीठी, yes, of course, where is my picture book? एक्ता, बिलकुल, मैं दिखा सकती हूँ एक्ता, मुझे बताओ, मेरी चित्र वाली बुक कहा है? पिछली एपिसोड में हमने पढ़ा था, magic words के बारे में इस बार का हमारा magic word है, excuse me साथी साथ आपको word meaning भी तयार करने हैं word meaning है, welcome, स्वागत, excuse me, माफ कीजिए pardon means माफ करना, show means दिखाना, story means कहानी, picture means चित्र और tomorrow means आने वाला कल ची, आप आपको बताना भी होगा, आपको कुछ बताना है और वो यह है if you want something from someone, what would you say? जब आप किसी से कुछ मांगेंगे, तो आप कौन सा शब्द यूज करेंगे? if someone says thank you to you, what would you say? जब कोई आपको thank you बोलेगा, तो आप जब आप में क्या बोलेंगे? if you hurt someone, what would you say? जब आप गलती से भी किसी का दिल दिखा देंगे, तो आप क्या कहेंगे? if someone gives you something, what would you say? जब आप किसी को कोई चीज देंगे, तब आप क्या कहेंगे? इसके साथ साथ आपको spellings learn करनी है, और spellings है, welcome, excuse me, story book, show, picture, please, tomorrow, bring. ठीके, अब हम next steps road में बलेंगे, बाबाई!